अगर आपका कोई court case चल रहा है तो दो ऐसी गलतियां जो majority लोग करते हैं लेकिन आपको नहीं करनी है पहली गलती तो यह है कि जब आप कोई भी filing करते हो या कोई दूसरी पार्टी कोई document फाइल करती है, कोई application लगाती है उसकी copy आप अपने वगिल साब से नहीं लेते हो एक तो आपको उसकी copy अपने पास रखनी चाहिए, आपको file बनागे रखनी चाहिए दूसरा आपको court की date पे जाना चाहिए अगर आप court की date पे नहीं जा सकते हो तो अपने वगिल साब को बोलके court का जो order है उसकी copy ज़रूर मंगवाईए और अपनी file में लगाईए ताकि आपको ये पता रहे कि court में चल गया रहा है बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत party आती है वो बोलते हैं कि हमारे खिलाफ order हो गया लेकिन हमें पता ही नहीं है हर order को challenge करने का एक limitation period होता है और बहुत सारे case high court, supreme court में आगे सिर्फ इस लिए dismiss हो जाते हैं कि ताइम से उनको challenge नहीं किया गया appeal, revision जो है वो time से file नहीं हुई तो ऐसा ना हो कि आपका case बहुत अच्छा होते वे भी सिर्फ limitation के कारण डिस्मिस हो जाए और सबसे बड़ी बात अगर आपको second opinion लेनी पड़ती है तो आप अपने वकील साब पर dependent नहीं रहुए कि वो आपको file की copy दे orders की copy दे तब जाके आप किसी दूसरे lawyer को file दिखा सको